वो इन्होंने चार्ज लिया है वो 40 रुपये घंटे के हिसाब से लिया है। और ये आप गाड़ी देख सकते हो, ये गाड़ी है और सुबह मैंने 11 बजे गाड़ी ली थी और ये गाड़ी का नंबर ये है और ये हेलमेट है और ये जो एरिया है यहाँ पर है।
सभी का मैं स्वागत करता हूँ Visaguide YouTube channel पे। आज मैं आपको लेके चलूँगा भोजेश्वर मंदिर, जो कि भोपाल में बहुत ही खूबसूरत मंदिर है जो भोजपुर गांव में है। तो मैंने ये बाइक हायर की है और इस बाइक से मैं जाऊंगा भोजेश्वर मंदिर घूमने के लिए। ये मध्य प्रदेश की राजधानी जो है भोपाल, भोपाल से 30 किलोमीटर दूर भोजेश्वर गांव में है। मंदिर बहुत ही खूबसूरत है और मैं आपको लेके चलूँगा बेतवा नदी के किनारे विंध्य की पर्वतमालाओं पर, विंध्य पर्वत जो है उस पर बना एक खूबसूरत सा मंदिर है। और इस मंदिर की जो स्थापना है वो राजा भोज ने की थी और ये बहुत ही खूबसूरत मंदिर है। अभी आपको मैं दिखा रहा हूँ भोपाल का व्यू, आप देख सकते हो Bhopal City कितनी क्लीन है, कितना खूबसूरत है। और इसी रास्ते से मैं जा रहा हूँ भोजपुर। अगर कभी भी आप जाएँ भोजपुर मंदिर घूमने के लिए, सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए कि आप बाइक ज़रूर रेंट कर लें। आप बाइक रेंट करेंगे तो उससे आपको बहुत ही ज़्यादा आसानी से आप घूम सकेंगे। ये मैं आ गया भोजपुर मंदिर में और यहाँ पर काफ़ी सारी दुकानें हैं, आप चाहें तो थोड़ा बहुत शॉपिंग भी कर सकते हैं। और ये पहाड़ पे मंदिर है, काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है, काफ़ी खूबसूरत व्यू है। आप मेरे साथ में देख सकते हैं कि ये जगह कितनी खूबसूरत है। और ये आपको जो सामने दिखाई पड़ रहा है ये है राजा भोज द्वारा बनवाया गया भोजेश्वर मंदिर, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। अगर मैं इस मंदिर की बात करूं तो ये मंदिर काफ़ी पुराना है, काफ़ी पुराना मंदिर है। और ये पांडव ने भी इस मंदिर की स्थापना की थी और राजा भोज ने इसको पूरी तरीके से बनवाया था। इस मंदिर को आप उत्तर का सोमनाथ भी कह सकते हैं। ये मंदिर काफ़ी पुराना है, काफ़ी ऐतिहासिक है। और इस मंदिर आप कभी भी आप भोपाल घूमने जा रहे हो तो राजा भोज मंदिर, शिव मंदिर आप ज़रूर जाइए। लेके चलता हूँ, मंदिर दिखाता हूँ, इस मंदिर की खूबसूरती को आप देखिए और आपको देख के काफ़ी अच्छा लगेगा।
काफ़ी बड़ा मंदिर है, काफ़ी ऐतिहासिक मंदिर है, काफ़ी खूबसूरत मंदिर है। और ये सबसे बड़ा शिवलिंग अगर बात किया जाए भगवान शंकर का, तो सबसे बड़ा शिवलिंग अगर आपको कहीं मिलेगा तो भोजपुर मंदिर में ही मिलेगा। ये मंदिर में आप जब जाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा एहसास होगा, बहुत अच्छा आपको लगेगा यहाँ पे जाके। और अगर मैं बात करूँ आप भोजपुर मंदिर में जाने के लिए आप यहाँ पे कैसे जाएंगे, तो सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए कि आप बाइक रेंट कर लीजिए। आप भोपाल आइए, भोपाल से आप बाइक रेंट कर लीजिए और बाइक रेंट करने के बाद आप यहाँ पे आ सकते हैं काफ़ी आसानी के साथ में। और 30 किलोमीटर है ये भोपाल से। और उसके बाद आप चाहो तो रायसेन फोर्ट भी जा सकते हो, रायसेन फोर्ट भी यहाँ से बगल में ही है और आप रायसेन फोर्ट भी घूम सकते हो यहाँ पे घूमने के बाद। और बाकी भोपाल जो है वो कनेक्टेड है पूरे भारत से, आप कहीं से भी इंटरनेशनल फ़्लाइटें भी भोपाल आता है। आप चाहो तो भोजपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे फ़्लाइट के ज़रिए आ सकते हो और ट्रेन से भी आप आ सकते हो। तो ये मंदिर के अंदर का व्यू है, कितना खूबसूरत है और ये नक्काशी किस तरीके से किया गया है ये आप अंदर देख सकते हो, किस तरीके से बनाया गया है। तो इसका जो आर्किटेक्ट है, जो इसका जो कल्चर है, आप इस मंदिर को देख सकते हैं कि इसमें कितना ज़्यादा अच्छे से इसको बनाया गया है, किस तरीके के पत्थर यूज किए गए हैं। तो सारी चीज़ें हैं यहाँ पे आप आएंगे, आप देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और काफ़ी अच्छा आपको फील होगा। तो आप कभी भोपाल घूमने आ रहे हैं तो इस चीज़ को आप बिल्कुल मत भूलिएगा कि यहाँ पे आना। और यहाँ भोजपुर में दर्शन करने के बाद मैं जाऊँगा भीमबेटका, जो कि राजा भोज के मंदिर से ज़्यादा से ज़्यादा 15 या 20 किलोमीटर है। तो यहाँ से मैं भोजपुर से जाऊँगा सीधे भीमबेटका। और भी काफ़ी टूरिस्ट प्लेस हैं, वहाँ पर भी मैं लेके जाऊँगा आपको। और आपको मैं दिखाता हूँ कि मैंने कहाँ से बाइक रेंट किया है और उसका क्या क्या चार्ज पड़ा है, वो भी आप देखिए।
इन्होंने चार्ज लिया है वो 40 रुपये घंटे के हिसाब से लिया है। और ये आप गाड़ी देख सकते हो, ये गाड़ी है और सुबह मैंने 11 बजे गाड़ी ली थी। और ये गाड़ी का नंबर ये है और ये हेलमेट है। और ये जो एरिया है यहाँ पर मैंने गाड़ी रेंट पे लिया है। ये इनका नंबर है बाइक ऑन रेंट, तो यहीं से मैंने लिया। अब मैं इस गाड़ी को देने के लिए जा रहा हूँ, जमा करने जा रहा हूँ। और शाम के अभी बज गए हैं 5, आप देख सकते हैं 5 बज गए हैं अभी। तो अब ये गाड़ी जमा करने में जा रहा हूँ।